कलर शेनल पर डेलिकास्ट होने वाले सीरियल उडारिया में जल्द ही जुड़ने वाले हैं तान्या और तेजों के तार एक दूसरे से इन दोनों के बीच एक ऐसी कड़ी अब आने वाली है जो इन दोनों को जोड़ेगी इन दोनों की मुलाकात करवाएगी और वो कड़ी होगी तान्या की मा आज यानि की 6 जून को सामने आया है सीरियल का कल के एपिसोड का प्रो हो जिसमें आपने देखा होगा कि तान्या गिल एक शक्स से फोन पर बात करती नजर आ रही है और वो कह रही है कि क्या उसकी मा ठीक है उसने पैसे जोड लिये है और अब वो अपनी मा से जल्द ही मिल जिसके बाद वो शक्स उसी औरत को कॉल लगाता है जो कि तेजो के साथ शरन आश्रम में रह रही है और वो तान्या को बताता है कि उसकी मा ठीक है और आपने अगर प्रोमो में ध्यान दिया होगा तो ये भी देखने को मिला होगा कि तेजो भी उसी शरन आश्रम में है जह पे है तान्या की मा और अब कयास लगाये जा रहे हैं कि वो घड़ी दूर नहीं है जब तान्या पहुचेगी अपनी मा से मिलने के लिए शरण आश्रम में जहां पर उसकी मुलाकात होगी तेजों से दोनों एक दूसरे से मिलेंगी और यहां से कहानी पलटती हुई नजर जाएगा कि पहली ही मुलाकात में शरण आश्रम जाने के बाद तान्या को तेजों नजर आएगी लेकिन हां तान्या को यह जरूर पता चल जाएगा कि तेजों जिन्दा है और वो शरण आश्रम में रह रखी है वेलागे क्या कुछ होता है सीरियल की कहानी में नया इसका पता सीरियल के आने वाले एपिसोड से चलेगा इवी डाउन से जुड़ी लेटिस्ट खबरों के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आप तक पहुंचता रहे हमारा हर लेटिस्ट अपडेट